जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ahamad technology पे। ओ लेवल जनवरी 2023 में जो एग्ज़ाम हुए हैं आप सभी के, चाहे वो ओ लेवल हो, ए लेवल हो, बी लेवल हो या सी लेवल हो, तो इन सभी के रिज़ल्ट कब तक आएंगे ये आप सभी के कमेंट आ रहे हैं। बार बार बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर रिज़ल्ट कब आएगा, रिज़ल्ट कब आएगा। तो जिन्होंने भी जनवरी 2023 में प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों एग्ज़ाम दिए हैं उन सभी का जो दोस्तों रिज़ल्ट है वो मार्च में तो नहीं आ पाएगा, लेकिन आपने देखा होगा जो NIELIT का टाइम टेबल है उसमें दिया गया है कि मार्च के लास्ट वीक में हम ओ लेवल का, ए लेवल का, बी लेवल का, यानी इन सभी लेवल का रिज़ल्ट डिक्लेयर करेंगे मार्च के लास्ट वीक में। लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। आपने पहले भी देखा होगा जो जुलाई 2022 का रिज़ल्ट था वो दो महीने ढाई महीने के बाद आया था, ठीक है। तो इस बार भी इनको इतना ही टाइम लगेगा, दो से ढाई महीने इनको लग जाएंगे। जनवरी में एग्ज़ाम हुए हैं, जनवरी आपका हो गया, फरवरी हो गया, मार्च हो गया, अप्रैल के लास्ट तक आपको वेट करना होगा। अप्रैल में आपका रिजल्ट आ सकता है, इसके 99% चांस है, ठीक है। तो अप्रैल के लास्ट वीक तक आपको वेट करना होगा आपको रिजल्ट का, क्योंकि तभी तक हो सकता है कि आपका रिजल्ट पब्लिश कर पाएँ, उससे पहले मुमकिन नहीं है कि ये आपका रिजल्ट पब्लिश कर पाएँ, ठीक है। तो मार्च में जो जो इन्होंने दिया है वो पॉसिबल नहीं है कि ये मार्च में आप सभी का रिजल्ट दे दें, ऐसा पॉसिबल नहीं है अकॉर्डिंग अगर इनके पहले की बात करें तो, ठीक है। तो वेट आप करिए, अप्रैल के लास्ट तक ही आपका रिजल्ट आ पाएगा दोस्तों। ओ लेवल हो चाहे ए लेवल हो, बी लेवल हो या सी लेवल हो। बात करते हैं कि जुलाई 2023 में जिनको एग्ज़ाम देने हैं वो उनके एग्ज़ाम कब लोग होंगे, एग्ज़ाम कब लोग करने हैं, एग्ज़ाम कब होंगे। तो जब भी इसकी डेट आएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। जब भी पेपर लॉक की डेट आएगी आपको पेपर लॉक करने होंगे। पेपर लॉक कैसे करते हैं या पेपर लॉक का मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि आप जितने भी पेपर देना चाहते हैं, चार पेपर होते हैं और चार प्रैक्टिकल, तो आप जितने भी पेपर लॉक करोगे उनके प्रैक्टिकल तो ऑटोमेटिक ही लॉक हो जाएंगे, मतलब उनके प्रैक्टिकल आपको देने ही पड़ेंगे, चाहे आप एक पेपर लॉक करो, दो करो, तीन करो, चार करो, ये आपकी मर्जी होती है, आपके हाथ में होता है। ऐसा नहीं है कि दो ही लॉक करने हैं या चार ही लॉक करने हैं, जितने आप ए, आप एक भी लॉक कर सकते हैं, आप ये बात समझिए। तो आप जितने चाहें उतने पेपर लॉक कर सकते हैं, उनके प्रैक्टिकल ऑटोमेटिक आपको आपके लॉक हो जाएंगे और वो देने होंगे आपको। दोनों ही आपको पास करने ज़रूरी होते हैं। ऐसा नहीं होता कि एक आपने प्रैक्टिकल एग्ज़ाम दे दिया या थ्योरी एग्ज़ाम दे दिया, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम छोड़ दिया, उसमें आपके चाहे सौ नंबर भी होंगे तब भी आपको फेल माना जाएगा, क्योंकि दोनों को पास करना ज़रूरी है, दोनों के ओवरऑल फिफ्टी परसेंट नंबर होने चाहिए। तो ये है, ठीक है। तो जब भी उसकी डेट आएगी पेपर लॉक की आपको बता दिया जाएगा, उसके एक महीने बाद आपके एग्ज़ाम होते हैं, वो जो भी डेट आएगी आपको बता दिया जाएगा। अभी फ़िलहाल ओ लेवल का जो रिज़ल्ट है वो अप्रैल के लास्ट तक ही आपका पब्लिश हो पाएगा। और कोई आपका डाउट हो और कोई आपके मन में डाउट हो तो उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको वहाँ पर मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप दोस्तों नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।